सो हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों? आई होप गाइस सभी बढ़िया होंगे और पढ़ाई भी आप सभी की बढ़िया तरीके से चलती होगी। तो दोस्तों आज के इस स्पेशल वीडियो में हम बात करने वाले हैं computer के चैप्टर नंबर सेवन की, जो रहेगा Ms word से रिलेटेड। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं Ms word के टॉप 80 प्लस ऐसे क्वेश्चंस कवर करवाऊंगा जो कि पिछली एग्ज़ाम में अभी तक जितनी भी एग्ज़ाम हुई है उसमें सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं और हो सकता है आपकी आने वाली एग्ज़ाम में भी एक क्वेश्चन देखने को मिल जाए। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाली एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। और इससे पहले मैंने छः चैप्टर्स को computer के टॉपिक वाइज एमसीक्यू की तरह मैंने करवा चुका हूँ। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा। तो इस वीडियो को आप एज अ रिवीजन या प्रैक्टिस सेट के रूप में ज़रूर लगाइएगा और पहले हर एक क्वेश्चन का खुद से आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा font effect Ms word 2010 font dialog box में उपलब्ध नहीं होता है? तो पहले खुद खुद से लगाने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इन्वलाइज कैरेक्टर हाइट। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा बटन Ms word 2010 में डिफ़ॉल्ट रूप में क्विक एक्सेस टूल बार में मौजूद होता है? तो क्विक एक्सेस टूल बार में कौन सा टूल बार मौजूद होता है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा सेव, अंडू एवं रिडू। तो ये तीनों ऑप्शन आपको किस में देखने को मिलेंगे? क्विक एक्सेस टूल बार में देखने को मिलेंगे। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा कि Ms word 365 डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो किस कीबोर्ड शॉर्टकट को का उपयोग किया जाता है डॉक्यूमेंट बंद करने के लिए? तो यूज़ किया जाता है आल्ट प्लस एफ फोर का, आल्ट प्लस एफ फोर का। नेक्स्ट है कि Ms word 365 में कंट्रोल प्लस ई किसका शॉर्टकट की है? तो Ms word में अगर हम कंट्रोल प्लस ई का प्रेस करते हैं तो क्या होगा? चयनित टेक्स्ट को सेंटर अलाइन हो जाएगा। मतलब चयनित टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करने के लिए हम कंट्रोल प्लस ई का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि Ms word 2010 में पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है।
तो दो कथन दिए गए हैं कि लाइन स्पेसिंग किसी पैराग्राफ में टेक्स्ट की कहानी के लाइनों के बीच लंबवत स्पेस का परिमाण निर्धारित करती है और दूसरा दिया है कि लाइन स्पेसिंग किसी पैराग्राफ में टेक्स्ट की लाइनों के बीच विकर्णवत स्पेस का परिमाण निर्धारित करती है। तो इन दोनों कथनों में से कौन सा करेक्ट होगा? तो याद रखना केवल पी जो कथन दिया है पहला वाला, ये यहाँ पर सही होगा, दूसरा कथन गलत होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Ms word जो 2010 है में क्विक एक्सेस टूल बार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो पहला कथन जो बोला है क्विक एक्सेस टूल बार में डिफ़ॉल्ट रूप से सेव, अंडू और रीडू बटन होते हैं। नेक्स्ट कथन बोला है कि क्विक एक्सेस टूल बार में डिफ़ॉल्ट रूप से कट, अंडू और रीडू बटन होते हैं। तो देखते हैं क्या ऑप्शन है। आगे हमारा जो तीसरा कथन दिया है, आप क्विक एक्सेस टूल बार पर बटन भी लगा सकते हैं। और चौथा कथन दिया है कि क्विक एक्सेस टूल बार में शो बिलो द रिबन के लिए कोई विकल्प नहीं है। तो कौन सा कथन इसका सही होगा? केवल क्यू एवं एस। ठीक है, तो केवल क्यू एवं एस इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि Ms word 2010 में लेफ्ट के एक शब्द को डिलीट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का यूज़ किया जाता है? तो लेफ्ट के एक वर्ड को डिलीट करने के लिए हम शॉर्टकट की कौन सा यूज़ करते हैं? Control plus back space. Next question है कि Ms word 2010 में राइट साइड के एक शब्द को डिलीट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का यूज़ किया जाता है? तो ये किया जाता है कंट्रोल प्लस डिलीट का यूज़। अगला सवाल है हमारा कि Microsoft word में व्यू टैब का प्रयोग करते हुए जूम इन या जूम आउट किया जा सकता है। प्रतिशत में प्रस्तुत जूम इन जूम आउट की सीमा क्या होगी? तो कितनी होती है? सौ से पाँच सौ तक की सीमा होती है, इसे भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि Ms word 365 में छायांकन विकल्प को किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये आ रहे आपके लिए चार ऑप्शन। तो किसके लिए यूज़ किया जाता है? तो चयनित टेक्स्ट के पीछे का रंग बदलने के लिए, इसे याद रखना। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि Ms word क्या है?
Ms word क्या है ये आपसे पूछा है। तो क्या है, यह एक डॉक्यूमेंट टाइपिंग टूल है। Ms word क्या है, एक typing sorry document typing tool है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग Ms word में स्टेटमेंट को अंडरलाइन करने के लिए किया जाता है या स्टेटमेंट को अंडरलाइन करने के लिए किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? यू से डिनोट होता है, आपने देखा होगा यू अंडरलाइन. तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम से किस प्रकार की फाइल्स बनाई जा सकती है? वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम से किस प्रकार की फाइल बनाई जा सकती है? तो डॉक्यूमेंट फाइल, ये तो आई थिंक आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कि Ms word में निम्नलिखित में से किस की कॉम्बिनेशन या समुच्चय को दबाकर पेज ब्रेक या इंसर्ट किया जा सकता है? तो किसका यूज़ करके? कंट्रोल प्लस इंटर का यूज़ करके। नेक्स्ट, Ms word की विंडो को दो या दो से अधिक भागों में बांटने की विधि को क्या कहते हैं? तो Ms word की विंडो को दो या दो से अधिक भागों में बांटने की जो विधि है उसे हम कहते हैं स्प्लिट विंडो। क्या कहेंगे? Split window. आगे बढ़ते हैं कि जब एक फाइल को पहली बार सेव करते हैं तो क्या होता है? जब एक फाइल को पहली बार हम सेव करते हैं तो क्या होता है? तो इसे पहचानने के लिए एक नाम प्रदान किया जाता है। आपने कभी सेव किया होगा तो आपको पता होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्यूमेंट में हम कहाँ पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं? डॉक्यूमेंट में हम पेज कहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं? पेज नंबर कहाँ इंसर्ट कर सकते हैं? तो हेडर में और फुटर में। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ए एवं बी दोनों। आगे बढ़ते हैं। एम सॉरी Microsoft word में किसे हमें चुने गए पैराग्राफ को दाईं ओर खिसकाने की अनुमति देता है? तो कौन देता है? इंक्रीज इंडेंट, इंक्रीज इंडेंट देता है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा text alignment word processing software में उपलब्ध है जो लेफ्ट मार्जिन को एडजस्ट करता है जबकि राइट मार्जिन किसी भी तरह का हो?
तो इसका सही आंसर होगा लेफ्ट एलाइन। लेफ्ट एलाइन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है हमारा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित वर्ड प्रोसेसर है। Ms word में वर्तनी की जांच की सुविधा किस टैब के अंतर्गत होती है? तो किस टैब के अंतर्गत होती है? रिव्यू के अंतर्गत। रिव्यू इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज खोलने के लिए प्रयोग नहीं किया जा सकता? तो इसका सही आंसर होगा केवल फाइल आइकन पर क्लिक करें। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2013 का डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन क्या है? ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है काफ़ी बार। तो बताइए कि 2013 का जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड था उसका डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन क्या है? तो याद रखना है दोस्तों डॉट डी ओ सी एक्स, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं कि वर्ड का कौन सा फीचर कुछ स्पेलिंग, कैपिटल अक्षरों या व्याकरण की त्रुटियों को अपने आप ठीक कर देता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑटो करेक्ट। ऑटो करेक्ट इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि कौन एक उपयोगी उपकरण है जो आपको डाटा स्रोत के साथ मुख्य डॉक्यूमेंट को मर्ज करके एक बड़ी संख्या में दस्तावेज बनाने की अनुमति देता है? तो कौन देता है? मेल मर्ज। मेल मर्ज इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि इनमें से कौन सा एप्लीकेशन एम एस ऑफिस का है? चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा एप्लीकेशन एम एस ऑफिस का होगा। तो आई थिंक पता होगा ये तो Ms word इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होगा यहाँ पर? M S office. M S office एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर सवाल है कि एम एस ऑफिस एक है, तो क्या है? अभी हमने देखा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ो उससे पहले बता दूं कि अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको डेली की तरह मिलती रहे। मैं हर एक टॉपिक को एमसीक्यू के रूप में कवर कर रहा हूँ, तो प्लीज़ रेगुलर रहिएगा। जितना रेगुलर रहोगे उतना ही जीके आपका स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का निजी सूचना प्रबंधक है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का निजी सूचना प्रबंधक है, कौन? आउटलुक। आउटलुक इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे, ट्वेंटी नाइन नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन एम एस ऑफिस के प्रोडक्ट हैं? बताइए, वर्ड, ओरेकल या एक्सेस। तो एम एस ऑफिस के जो प्रोडक्ट हैं वह है वर्ड एवं एक्सेस। तो इसका सही आंसर होगा केवल एक एवं तीन, वर्ड और एक्सेस। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन एम एस ऑफिस का वर्जन नहीं है? तो कौन सा एम एस ऑफिस का वर्जन नहीं है? तो एम एस विस्टा जो है ना, ये एम एस ऑफिस का वर्जन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा function M S Word software का ऑब्लिक के महत्वपूर्ण फंक्शन है? तो पहला बोला है कि डॉक्यूमेंट की रचना, एडिट करना, सेव करना और प्रिंट करना। दूसरा कथन बोला है कि डॉक्यूमेंट के अंदर टेक्स्ट को कॉपी करना, पेस्ट करना, मूव और डिलीट करना। और तीसरा बोला है कि टेबल्स की रचना और एडिटिंग करना। तो बताइए, तो इसका सही आंसर होगा ये तीनों के लिए यूज़ होता है, ठीक है। इसका जो यूज़ होता है इन तीनों के लिए होता है ऑब्लिक का। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी टू नंबर सवाल कि चिट्ठी विवरणिका, शिक्षक गतिविधियाँ, शिक्षण गतिविधियाँ, परीक्षा, प्रश्नोत्तरी और छात्रों के होमवर्क असाइनमेंट जैसे डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए मुख्य रूप से कौन सा एक लोकप्रिय सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है? तो किसका किया जाता है आप ही बताओ। Ms word इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि निम्नलिखित में से कौन एक वर्ड प्रोसेसर नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक वर्ड प्रोसेसर नहीं है? तो कौन नहीं है? वर्ड प्रेस, जो कि एक वर्ड प्रोसेसर नहीं होगा। आगे देखते हैं कि मोहन अपने जन्मदिन की पार्टी में लोगों को आमंत्रित करने के लिए निमंत्रण पत्र तैयार करना चाहते हैं। निमंत्रण पत्र तैयार करने के लिए मोहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सबसे ज़्यादा उपयुक्त होगा? तो निमंत्रण पत्र किससे तैयार किया जा सकता है दोस्तों? तो Microsoft word से। इसे याद रखना, पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Microsoft word के नए संस्करण में दस्तावेज डिफ़ॉल्ट के रूप में किस एक्सटेंशन के साथ सहेजा जाता है? तो किस एक्सटेंशन के साथ सहेजा जाता है? तो याद रखना इसका सही आंसर होगा डॉट डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, डॉट डी ओ सी एक्स अभी हमने देखा, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number A. Next question है कि एम एस ऑफिस का कौन सा अवयव स्पष्टतया नोटपैड जैसा होता है?
तो नोटपैड जैसा कौन सा होता है? तो M S Word, M S Word इसका करेक्ट आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि रन कमांड डायलॉग बॉक्स में किस कमांड Microsoft word अनुप्रयोग क्रम, क्रम आदेश आरंभ करता है? तो इसका सही आंसर होगा win word dot E X E. तो ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ड में डिफ़ॉल्ट जूम का स्तर कितने पर सेट रहता है? तो कितने पर रहता है? हंड्रेड परसेंट पर, हंड्रेड परसेंट पर। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से कौन सी Ms word की अंतर्निहित सुविधा नहीं है? कौन सी Ms word की अंतर्निहित सुविधा नहीं होगी? तो लाइव स्ट्रीम, लाइव स्ट्रीम इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा खंड विच्छेद का प्रकार नहीं है? कौन सा खंड विच्छेद का प्रकार नहीं है? तो कॉलम इसका सही आंसर होगा, कॉलम। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि Ms word में बहुविध शब्दों, लाइनों या पैराग्राफों का चयन कौन सी कुंजी का प्रयोग करके किया जाता है? तो कौन सी कुंजी का प्रयोग करके किया जाता है? कंट्रोल कुंजी का यूज़ करके। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या Microsoft word 2007 में डिफ़ॉल्ट बॉडी फॉन्ट है? तो इसका जो सही आंसर होगा कैलिब्री टाइम्स, कैलिब्री टाइम्स इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फाइल खोलने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? फाइल खोलने के लिए कौन से शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? तो कंट्रोल प्लस ओ का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है कि कौन से शॉर्टकट कुंजी कॉम्बिनेशन Microsoft word 2016 में टेक्स्ट पर डबल अंडरलाइन करने के लिए यूज़ होती है? तो किसका यूज़ किया जाता है? Control plus shift plus D. तो इसे याद रखना दोस्तों, काफ़ी एग्जाम में ये पूछा गया क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं कि Ms word के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को संपादित करते समय कॉपी और पेस्ट करने के लिए क्रमशः ये संयोजन कुंजियाँ प्रयुक्त होती है। कौन सी कॉम्बिनेशन की प्रयुक्त की जाती है कॉपी और पेस्ट करने के लिए? तो ये तो आई थिंक आप बता सकते हो, कंट्रोल प्लस सी कॉपी करने के लिए और कंट्रोल प्लस वी पेस्ट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बुनियादी रूप से टेक्स्ट फॉर्मेटिंग की विशेषता नहीं है? तो कौन सा टेक्स्ट फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग की विशेषता नहीं है? तो कैपिटलाइज, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है।
आगे देखते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज में किसी एक शब्द का चयन करने का एक सही तरीका निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा सही होगा? तो चुने जाने वाले शब्द पर डबल क्लिक करने वाला, ठीक है, तरीका जो है वो सबसे सही है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि क्लिप आर्ट क्लिप आर्ट सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित किस विधि का उपयोग किया जाता है? क्लिप आर्ट सम्मिलित करने के लिए किस विधि का यूज़ किया जाता है? तो याद रखना इंसर्ट पिक्चर कमांड का यूज़ किया जाता है। चित्र कमांड जो है ना, चित्र कमांड, इसका यूज़ किया जाता है इंसर्ट पिक्चर कमांड का। आगे बढ़ते हैं कि किसी वाक्य में शब्दों के बीच रिक्त स्थान को छोड़ते हुए केवल शब्दों को रेखांकित करने के लिए आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसे दबा सकते हैं? तो किसे दबाओगे दोस्तों? Control plus shift plus W को, याद रखना इसे। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो दो कथन दिए हैं, देखते हैं। पहला कथन बोला है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी तालिका के सभी सेल का पृष्ठभूमि रंग समान होना चाहिए। दूसरा कथन बोला है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक टेबल के अंदर दूसरी टेबल को डाला जा सकता है। तो दोनों कथन में से कौन सा होगा? केवल पहला वाला सही है, ठीक है, कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किसी तालिका के सभी सेल का पृष्ठभूमि रंग समान होना चाहिए, तो केवल एक सही होगा, ठीक है, option number C. Next question देख लेते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जैसे कुछ अनुप्रयोग में कार्य समय आल्ट प्लस एफ फोर दबाने पर क्या परिणाम मिलेगा? तो क्या परिणाम मिलेगा? एप्लीकेशन से बाहर हो जाएंगे, ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि एक प्रलेख को सेव करने के लिए कितनी विभिन्न विधियां हैं? तो एक प्रलेख को सेव करने के लिए हम कितने प्रकार से कर सकते हैं सेव, ये पूछा है आपसे, तो तीन प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल कि किसका प्रयोग पैराग्राफ के पहले अक्षर को एक से अधिक लाइन में फैलाने के लिए किया जाता है? तो किसका यूज़ किया जाता है? ड्रॉप कैप का। ड्रॉप कैप इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक वैध मेनू आइटम नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा टूल्स। टूल्स इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी होगी?
तो कौन सी होगी? Control plus E. Option number B इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज के सभी अक्षरों को अपर केस के अक्षरों में बदलने के लिए निम्नलिखित में से किसका यूज़ करते हैं हम? अपर केस में बदलने के लिए किसका यूज़ करते हैं? तो कंट्रोल प्लस ए दबाए, फिर फाइल फॉन्ट मेनू में चेंज केस सूची के अपर केस विकल्प को चुनना है। तो क्या करना है, पहले कंट्रोल प्लस ए दबाना है, फिर फॉन्ट मेनू में जाकर चेंज केस सूची पर अपर केस के विकल्प को चुनना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number D. आगे बढ़ते हैं कि वर्ड में आप निम्न में से किन फंक्शन कुंजियों को दबाकर find and replace dialog box प्रदर्शित कर सकते हैं? तो किस फंक्शन कुंजी को दबाकर? तो याद रखना कंट्रोल प्लस एच को दबाकर हम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी चयनित टेक्स्ट की संपूर्ण फॉर्मेटिंग हटाने के लिए किन कीज का यूज़ किया जाता है? कौन सी की का यूज़ किया जाता है? तो control plus shift plus space bar. तो हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। किसके लिए? तो चयनित टेक्स्ट की संपूर्ण फॉर्मेटिंग को हटाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2013 में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2013 में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी होगी? तो कौन सी होगी? Control plus F two, control plus F two. Next question है कि पृष्ठ ओरिएंटेशन के दो प्रकार हैं, पोर्ट्रेट और दूसरा कौन सा? पहला तो पोर्ट्रेट हो गया, तो दूसरा होगा लैंडस्केप। ठीक है, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप आपने देखा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टेक्स्ट के चयनित भाग पर कंट्रोल स्पेस बार का क्या प्रभाव पड़ेगा? तो क्या होगा? तो चयनित टेक्स्ट पर सभी फॉर्मेटिंग को क्लियर कर देगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल कि किसी टेक्स्ट को इटैलिक करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का यूज़ किया जाता है? तो किसी टेक्स्ट को इटैलिक टेक्स्ट में फॉर्मेट करने के लिए किसका यूज़ करते हैं हम? कंट्रोल प्लस आई। ठीक है, जहाँ पर आई का मतलब ही होता है इटैलिक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कि फॉन्ट आकार बॉक्स खोलने के लिए किन शॉर्टकट कुंजी का यूज़ किया जाता है?
तो किसका यूज़ किया जाता है बताइए? तो control plus shift plus P का यूज़ किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि टेक्स्ट फॉर्मेटिंग की प्रतिलिपि बनाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का यूज़ किया जाता है और फिर उसी टेक्स्ट फॉर्मेटिंग को पेस्ट करने के लिए किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा control plus shift plus C और control plus shift plus V. तो ये दोनों कुंजी याद रखना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि Ms word एप्लीकेशन में एक हाइपरलिंक जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से कौन से विकल्प को एक शॉर्टकट के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो किसका यूज़ किया जाता है हाइपरलिंक को जोड़ने के लिए? कंट्रोल प्लस के का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है कि Microsoft word दस्तावेज में टेक्स्ट पर लागू किए जा सकने वाला सबसे छोटा फॉन्ट आकार कितना है? तो सबसे जो छोटा फॉन्ट का आकार होगा वह होता है वन। आपने अगर Ms word चलाया होगा तो आपको पता होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि Microsoft word में एंड की का यूज़ करने से प्रोसेसर कर्सर को किसके अंत में ले जाता है? तो यह ले जाता है लाइन के अंत में। किसके अंत में ले जाता है? लाइन के अंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Microsoft word 2013 में किस मेनू में पंक्ति की ऊंचाई को बदलने के लिए टेबल रो हाइट शामिल है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, layout. Layout इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से वर्ड प्रोसेसर में पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में क्या शामिल है? तो क्या शामिल है? लाइन स्पेसिंग, पंक्ति अंतराल शामिल है किसमें? वर्ड प्रोसेसर के पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में। आगे बढ़ते हैं कि वर्ड दस्तावेज में निम्नलिखित में से कौन एक पैराग्राफ के ऊपर या नीचे स्पेस की मात्रा को निर्धारित करता है? तो कौन निर्धारित करता है दोस्तों? पैराग्राफ स्पेसिंग। हमारा ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि Ms word डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाइन नीचे लाल लहर का निशान दर्शाता है। तो क्या दर्शाता है? स्पेलिंग की त्रुटि को दर्शाता है, स्पेलिंग की एरर को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Microsoft word तालिका में एक क्रम में एक सेल में एक सेल से दूसरे सेल में आगे बढ़ने के लिए किस कुंजी को दबाना होता है? एक सेल से दूसरे सेल में आगे बढ़ने के लिए किस कुंजी का दबा दबाया जाता है? तो दबाया जाता है टेब को। किसको? टेब को।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट को पूर्णतः बड़े आकार में परिवर्तित करने के लिए आप चेंज केस बटन को क्लिक करेंगे और फिर क्लिक करेंगे किस पर? तो फिर क्लिक करेंगे हम अपर केस पर, अपर केस पर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा इमेज और ग्राफिक्स समाधान Ms word 2016 में उपलब्ध है? तो इसका सही आंसर होगा क्या? क्लिप आर्ट। ठीक है, क्लिप आर्ट किसमें सम-, समाहित है या उपलब्ध मिलेगा? Ms word 2016 में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि आपको एक मौजूदा वर्ड डॉक्यूमेंट को किसी अन्य नाम से सेव करने की आवश्यकता है तो आप निम्नलिखित में से किस विकल्प का उपयोग करेंगे? अगर आपको किसी अन्य नाम से डॉक्यूमेंट को सेव करना है तो किसका यूज़ करेंगे आप? सेव अस का। I think सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हम निम्नलिखित में से किस विकल्प की मदद से Ms word एप्लीकेशन को बंद कर सकते हैं? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। तो ऑप्शन नंबर ए दिया है कि फाइल मेनू में जाकर क्लोज सब मेनू का चयन करके, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए ही इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, और भी ऑप्शन देख लेते हैं। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए ही बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प निम्न कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो दो कथन पहले पढ़ते हैं। क्या है? किसी वर्ड टेबल में विषम संख्या में पंक्ति या स्तंभ नहीं हो सकते हैं। और दूसरा कथन बोला कि किसी वर्ड टेबल में कॉलम की न्यूनतम संख्या दो है। तो बताइए, पहले खुद से बताइए कि क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। तो पहला बोला है कि किसी वर्ड टेबल में विषम संख्या में पंक्ति या स्तंभ नहीं हो सकते हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत बोल रहा है ना पहला। दूसरा बोला कि किसी वर्ड टेबल में कॉलम की न्यूनतम संख्या दो है, तो दूसरा भी गलत ही बोल रहा है। तो हमारा क्या सही आंसर होगा? Option number D. Okay, next question है कि Microsoft word 2016 में पैराग्राफ कमांड समूह का उपयोग करके निम्न में से कौन सा कार्य नहीं किया जा सकता है? तो कौन सा कार्य नहीं किया जा सकता है? फॉन्ट एवं प्रभाव सेटिंग। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number D. Okay, next question है कि Microsoft word दस्तावेजों में पैराग्राफ के चिन्ह देखने के लिए किस बटन का यूज़ करते हैं या किस पर, किस बटन पर क्लिक करते हैं, ये आपसे पूछा है। तो शो या हाइड, हाइड इसका करेक्ट आंसर होगा क्या? शो या हाइड।
अगला सवाल है हमारा कि टेक्स्ट में किसी नए भाग को योजित करने अथवा हटाने का संकेत देने का माध्यम के किस माध्यम से चलाया जाता है? टेक्स्ट में किसी नए भाग को योजित करने अथवा हटाने के संकेत देने माध्यम के लिए किस माध्यम का चलाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ना वो होगा रिव्यू। रिव्यू इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प टेक्स्ट फॉन्ट समूह में माइक्रोसॉफ्ट का साधन नहीं है? तो कौन सा? ओवरलाइन। ओवरलाइन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट के पृष्ठों के बैकग्राउंड पर दिखाई देने वाले धुंधले टेक्स्ट या इमेज को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है उसे? वाटरमार्क। क्या बोला जाता है? वाटरमार्क। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि टू की पावर फाइव जैसे नंबर को प्रदर्शित करने के लिए उपयोगकर्ता को निम्न में से किस विकल्प का उपयोग करना चाहिए? टू की पावर फाइव जैसे नंबर को प्रदर्शित करने के लिए हमें किस विकल्प का यूज़ करना चाहिए? तो किसका? सुपर स्क्रिप्ट का। सुपर स्क्रिप्ट का। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Ms word में सेलेक्ट किए गए शब्द को सब स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है दोस्तों? तो बताइए चार ऑप्शन में से क्या होगा correct answer? Control plus equal to. Okay, तो इसका सही आंसर होगा option number A. Next question देख लेते हैं कि टिप्स ऑफ एग्जाम वाक्यांश वर्ड 2016 दस्तावेज में कैसे दिखाई देगा? कैपिटलाइज ईच वर्ड जब विकल्प को इसके लिए लागू किया गया हो। तो इसका करेक्ट आंसर होगा टिप्स ऑफ एग्जाम। ठीक है, इस तरह का दिखाई देगा। तो उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना इसे, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, ठीक है। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके इस जो बेल आइकन है ना इसे ज़रूर प्रेस करना। बेल आइकन को प्रेस करोगे तभी हमारा वीडियो आपको टाइम पर मिलेगा, ठीक है। और मैं बता दूं कि मैंने काफ़ी सारे टॉपिक्स को या किस हर एक सब्जेक्ट को मैंने एमसीक्यू के रूप में कवर किया है। आप प्लेलिस्ट जाके ज़रूर चेक कीजिएगा, सभी टॉपिक आपको एमसीक्यू के रूप में चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज मिल जाएंगे, उन्हें ज़रूर देखेगा, आपकी आने वाली एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प होगी। और अगर आपने थ्योरी को अच्छे से कवर किया है तो आपको ज़रूरत है एमसीक्यू प्रैक्टिस की, तो ज़रूर जाइए और ज़रूर प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को ज़रूर देखें। तो उम्मीद यही है आपसे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा एम एस एक्सेल। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.